एक दिन की बात है, मीनू चिड़िया और कालू कौवा काफ़ी देर से भोजन तलाश कर रहे थे, परंतु आज तो उन्हें भोजन कहीं पर भी नहीं मिल रहा था।
यार वैसे ये जंगल तो बहुत अच्छा है, परंतु इस जंगल में अब भोजन ढूंढना तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। हाँ तुम ठीक कह रहे हो, देखो तो हम भोजन ढूंढते ढूंढते इस कड़ी गर्मी में कितनी ज्यादा दूर आ गए जंगल से, परंतु अभी तक हमें भोजन कहीं पर भी नहीं मिला।
कौवा और चिड़िया भोजन की तलाश में थोड़ा और आगे जाते हैं। वे दोनों जा ही रहे थे कि अचानक मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाता है और अचानक तेज़ बारिशें शुरू हो जाती हैं।
लो जी, पहले ही मुश्किलें कम थी जो एक मुश्किल और खड़ी हो गई। चलो मीनू चिड़िया जल्दी से घर चलते हैं, इससे पहले कि ये बारिशें और ज्यादा तेज हो जाएं। हाँ हाँ चलो जल्दी से घर चलते हैं, मुझे तो लगता है कि जंगल में काफी तेज तूफान आने वाला है।
मीनू चिड़िया और कालू कौवा अपने घर पर जा ही रहे थे कि तभी उन्हें बारिश में एक बूढ़ा पक्षी दिखता है जो कि अपने भारी सामान को उठा नहीं पा रहा था।
ओहो, बेचारा बूढ़ा पक्षी अपने सामान को उठा ही नहीं पा रहा। चलो चलो जाकर हम इसकी जल्दी से मदद करते हैं। हाँ हाँ जरूर, हम मदद कर देते हैं इसकी।
कौवा और चिड़िया उस बूढ़े पक्षी के पास आते हैं और उसका भी भारी सामान उठाकर उसके घर पर ले आते हैं।
तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया पक्षियों। आजकल के समय में कोई किसी की मदद नहीं करता, पर तुम दोनों ने मेरी मदद करके मेरी मुश्किल आसान कर दी। पक्षी जी, हमने तो ये कुछ भी नहीं किया, बस ये तो हमारा फर्ज था। मीनू चिड़िया जल्दी चलो, बारिशें और तेज हो जाएंगी और यहाँ से तो हमारा घर अभी बहुत दूर है। रुको रुको, तुम दोनों ने मेरी मदद की, मैं तुम दोनों को ऐसे तो जाने नहीं दूंगा, बल्कि मैं तुम दोनों को कुछ देता हूँ।
वे बूढ़ा पक्षी उन दोनों को एक किताब देता है और उनसे कहता है,
ये लो कौवे, ये किताब तुम रख लो, ये किताब तुम्हारे बहुत काम आएगी। माफ करना बूढ़े पक्षी, परंतु मुझे ये किताब विताब नहीं चाहिए, किताबों से तो मुझे बचपन से ही नफरत है। अरे अरे कालू कौवे, ऐसे नहीं कहते, किताबों से तो हमें कितना कुछ सीखने को मिलता है। चलो ठीक है भाई, ये किताब मैं ले लेती हूँ।
मीनू चिड़िया वे किताब रख लेती है और वे दोनों पक्षी फौरन से अपने घर की तरफ चले जाते हैं। अगली सुबह मीनू चिड़िया वे किताब खोलती है और उसे पढ़ने लगती है।
मैं एक जादुई किताब हूँ, जो कोई सच्चे दिल से मुझसे कोई भी चीज़ मांगेगा मैं उससे ज़रूर दूंगी, परंतु हाँ याद रहे, मुझसे सिर्फ दिन में तीन इच्छाएं मांगना, और अगर किसी ने लालच में आकर मुझसे चौथी इच्छा मांग ली तो मैं उसे दंड दूंगी। अरे मम्मा, ये क्या आप बेकार किताब पढ़ रही हो, ये सब झूठ लिखा है इसमें, ये जादू वादू कुछ नहीं होता।
हाँ मानो, मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये वाकई में एक जादुई किताब हो। अच्छा मानो चिड़े, मैं एक इच्छा मांगती हूँ इस किताब से। ए जादुई किताब, मानो और मेरे लिए स्वादिष्ट स्वादिष्ट भोजन दे दो।
चिड़िया का बस इतना ही कहना था कि उनके सामने जादुई किताब के जादू से स्वादिष्ट स्वादिष्ट भोजन आ जाता है। मीनू चिड़िया तो ये देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान रह जाती है।
अरे ये तो वाकई में जादुई किताब है। मानो चिड़े, हमारे तो भाग्य ही खुल गए, मानो जैसे हमारे हाथ एक खजाना लग गया हो। हाँ मम्मा, परंतु ये किताब मुझे बहुत खतरनाक भी लग रही है। हमें दिन में सिर्फ इस किताब से तीन इच्छाएं मांगनी होंगी। अगर हमने चौथी मांग ली तो ये हमें दंड देगी। हम्म, तुम ठीक कह रहे हो, हमें इस बात का तो खास ख्याल रखना होगा।
बस अगले दिन से मीनू चिड़िया पक्षियों की फरमाइश पूरी करने लगी थी और पक्षियों को उनका मनपसंद भोजन देती थी।
माफ करना बुलबुल बहन, परंतु अब कल सबसे पहले तुम आना मेरे पास। अभी तो तीन इच्छाएं मैंने मांग ली हैं इस किताब से, चौथी नहीं मांग सकती मैं अब, क्योंकि चौथी इच्छा मांगने पर ये किताब दंड देती है। इसीलिए बुलबुल बहन आप कल आ जाना।
इसी तरह मीनू चिड़िया रोजाना तीन इच्छाएं पूरी करके पक्षियों को खुश कर देती थी। पक्षियों के भी जैसे मानो अब मज़े ही लग गए थे, क्योंकि इस गर्मी के मौसम में अब पक्षियों को भोजन ढूंढने की कोई परेशानी नहीं थी।
मुझे अभी आप पर बहुत गुस्सा आ रहा है। आप जो भी काम करते हो बस गड़बड़ ही कर देते हो। अरे जब ये बूढ़ा पक्षी आपको भी जादुई किताब दे रहा था तो आपने मना क्यों कर दिया उसे? हमारे हाथ लगा खजाना आपने उस मीनू चिड़िया को दे दिया। सोचिए तो जरा, अगर वे किताब हमारे पास होती तो आज जंगल के सारे पक्षी हमारे गुलाम होते। हम पक्षियों से अपने सारे काम करवाते और उसके बदले में पक्षियों की सारी इच्छाएं पूरी करते। मुझे भी बहुत पछतावा है इस बात पर, लेकिन मुझे क्या पता था कि वे जादुई किताब निकलेगी। तुम्हें तो पता है ना रानी कि मुझे किताबों से कितनी नफरत है, बस इसीलिए मैंने भी जादुई किताब लेने से मना कर दिया था। परंतु तुम चिंता ही मत करो, मैं मीनू चिड़िया से भी किताब लेकर ही रहूंगा, क्योंकि उस किताब पर असल हक मेरा है।
इतना कहकर कालू कौवा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
कालू कौवे, तुमने देर कर दी आने में, अब कल आना, तुम्हारी इच्छा मैं कल पूरी करूंगी। ओ चिड़िया, मुझे अपनी कोई इच्छा पूरी नहीं करवानी, मैं तो यहाँ पर बस अपनी जादुई किताब तुमसे वापस लेने आया हूँ। चलो जल्दी करो, मेरे पास समय नहीं है, मेरी किताब मुझे वापस कर दो। हैं, तुम्हारी कौन सी किताब कालू कौवे? ये किताब तो मेरी है ना। देखो भाई, तुम्हें भी पता है कि ये जादुई किताब सबसे पहले उस बूढ़े पक्षी ने मुझे दी थी, इसीलिए इस किताब पर सिर्फ मेरा हक है। हाँ, पर तुमने साफ साफ मना भी तो कर दिया था ना, इसीलिए ये किताब सिर्फ और सिर्फ मेरी है। और मैं जानती हूँ कालू कौवे, अगर ये किताब मैंने तुम्हें दे भी दी तो तुम इसका गलत इस्तेमाल करोगे, इसीलिए ये किताब मैं तुम्हें कभी नहीं दूंगी। अगर अपनी कोई इच्छा पूरी करवानी हो तो कल आ जाना मेरे पास, परंतु ये किताब सिर्फ और सिर्फ मेरी है।
कालू कौवा तो बहुत ज़्यादा गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है।
रात हो जाती है। मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा भोजन खाकर आराम से सो जाते हैं। तभी कालू कौवा चुपके से मीनू चिड़िया के घर में वे जादुई किताब चुराने आता है।
मैं यहाँ तो आ गया, परंतु अगर मैंने ये जादुई किताब चुरा ली तो अगले दिन मीनू चिड़िया मुझसे ये किताब छीन लेगी और मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर मुझे बंदी बनवा देगी। मैं एक काम करता हूँ, इस जादुई किताब से ऐसी इच्छा माँगता हूँ कि सारी ज़िंदगी बस आराम से बैठकर खाऊं और मुझे काम करने की कोई ज़रूरत ना हो।
फिर वे कालू कौवा वे किताब खोलता है और कहता है,
ए जादुई किताब, मुझे बहुत अमीर बना दो, मेरे पास बहुत सारे पैसे हो और अपने बहुत बड़े बड़े घर हो, और हाँ, मीनू चिड़िया और जंगल के सब पक्षियों को बहुत ज़्यादा गरीब कर दो, इतना गरीब कि जंगल के सब पक्षी आकर मुझसे पैसे मांगे और मैं सब पक्षियों को अपना गुलाम बना लूं।
मीनू चिड़िया ने तीन इच्छाएं तो पहले से ही मांग रखी थी। चौथी इच्छा मांगने पर उस जादुई किताब को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है।
लालची पक्षी, चौथी इच्छा मांगने पर अब मिलेगा दंड।
वे जादुई किताब अपने जादू से कालू कौवे को पूरा पत्थर का बना देती है। अगले दिन जब मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा सोकर उठते हैं तो वे कालू कौवे को पत्थर बना हुआ देख लेते हैं।
अरे मम्मा, ये क्या, कालू अंकल की पत्थर की मूर्ति हमारे घर में कैसे आ गई? पर मुझे पता है, मानो ये मूर्ति नहीं बल्कि खुद कालू कौवा है। जरूर, कालू कौवे ने लालच में आकर रात को इस जादुई किताब से चौथी इच्छा मांग ली होगी, तभी तो इस जादुई किताब ने कालू कौवे को दंड दे दिया।
बस अब कालू कौवा हमेशा हमेशा के लिए पत्थर का बन जाता है और इस तरह कालू कौवे को अपने लालच की सजा मिल जाती है। मीनू चिड़िया के अपने दो बड़े बड़े घर थे। एक घर में तो मीनू चिड़िया खुद रहती थी और उसका दूसरा घर हमेशा ही खाली रहता था।
मीनू चिड़िया, इस एक घर में तो तुम खुद रहती हो, परंतु ये तुम्हारा दूसरा घर हमेशा ही खाली पड़ा रहता है। मैं तो कहता हूँ कि तुम अपने इस दूसरे घर को किराए पर दे दो, तुम्हें बैठे बिठाए अच्छे खासे पैसे मिलते रहेंगे। हाँ जग्गू भाई, मैं भी यही सोच रही थी, परंतु मुझे कोई भी पक्षी नहीं मिल रहा जो मेरा दूसरा घर किराए पर ले सके।
वहीं दूसरी तरफ कालू कौवा और रानी कौवी भी किराए के घर में रहते थे।
कालू जी, आज हमें किसी भी हालत में इस किराए के घर को खाली करना पड़ेगा, वरना मालिक मकान आकर हम दोनों को धक्के देकर घर से निकाल देगा। पता है रानी, परंतु मैं अब क्या करूं? मैंने जंगल में हर जगह ढूंढा, परंतु मुझे तो कोई भी ऐसा घर नहीं मिला जो किराए पर खाली हो। मैंने सुना है कालू जी कि मीनू चिड़िया अपना दूसरा घर किराए पर देना चाहती है, क्यों ना हम मीनू चिड़िया का दूसरा घर किराए पर ले लें। अच्छा चलो ठीक है, मैं मीनू चिड़िया से बात कर कर आता हूँ।
ये कहकर कालू कौवा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
ठीक है कालू कौवी, मैं तुम्हें अपना घर किराए पर दे दूंगी, परंतु मुझे हर महीने अपना किराया समय पर चाहिए। तुम उसकी चिंता ही ना करो, तुम्हें तुम्हारा किराया हर महीने समय पर मिल जाएगा। तो फिर ठीक है कालू कौवी, आज से ही तुम दोनों मेरे दूसरे घर में रहना शुरू कर दो।
बस फिर रानी कौवी और कालू कौवा मीनू चिड़िया के दूसरे घर में रहना शुरू कर देते हैं।
हाय रे कालू जी, ये घर कितना सुंदर और कितना बड़ा है, काश कि ये घर हमारा होता। हाँ रानी, मुझे भी ये घर बहुत ज्यादा ही पसंद आया है, लेकिन हमारी इतनी अच्छी कहाँ किस्मत कि ये हमारा घर होता। वैसे हम तो हमेशा टूटे फूटे किराए के घर में ही रहे हैं, परंतु हमारी किस्मत अच्छी है कि हमें ये इतना बड़ा और शानदार घर मिल गया।
बस फिर रानी कौवी और कालू कौवा आराम से मीनू चिड़िया के घर में रहने लगते हैं। इसी तरह एक महीना भी गुजर जाता है।
कालू कौवी, एक महीना गुजर गया है, इसीलिए मैं तुमसे अपने घर का किराया लेने आई हूँ। मीनू चिड़िया, तुम तो जानती हो ना कि पिछले महीने मेरा कोई भी व्यापार नहीं था, इसीलिए मेरे पास अभी बिल्कुल भी पैसे नहीं है तुम्हें देने के लिए। मैं तुम्हें अगले महीने दो महीनों का किराया दे दूंगा, बस इस महीने तुम मुझे माफ कर दो। अच्छा चलो ठीक है कालू कौवी, तुम मुझे अगले महीने दे देना डबल किराया। मीनू चिड़िया, तुम कितनी अच्छी और रहमदिल हो, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। कालू कौवी, मुश्किल में जो किसी के काम आए वही असल दोस्त होता है।
फिर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है।
कालू जी, आपने मीनू चिड़िया से झूठ क्यों बोला? हमारे पास तो किराए के पैसे जमा थे ना। अरे रानी, मैंने मीनू चिड़िया को किराए के पैसे इसीलिए नहीं दिए ताकि मैं देख सकूं कि मीनू चिड़िया चालाक है या बेवकूफ, परंतु ये मीनू चिड़िया तो बहुत ज्यादा ही बेवकूफ है, इसे तो मैं आराम से अपने जाल में फंसा सकता हूँ। कालू जी, आखिर आपके दिमाग में ऐसी क्या खिचड़ी पक रही है? मैं आपसे कह देती हूँ, अब आप कोई भी गलत काम नहीं करेंगी, वरना मैं अपने भाई को बुलवा लूंगी और मेरा भाई आपको बहुत ज्यादा मारेगा फिर। रानी, मैं कोई गलत काम नहीं करूँगा, तुम बेफिक्र हो जाओ बस।
फिर कालू कौवा वहां से चला जाता है।
रानी कौवी तो बस हर समय मुझे अपने ताकतवर भाई से ही डराती रहती है, वो तो हमारे जंगल में भी नहीं आता, तो फिर वो मुझे कैसे मारेगा? बस मैंने सोच लिया है, वे मीनू चिड़िया का घर मैं अपना बनाकर ही रहूंगा, अब से वे घर सिर्फ मेरा है।
ये कहकर कालू कौवा जंगल के अमीर पक्षी उल्लू सेठ के पास चला जाता है।
आओ आओ कालू कौवे, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। तुमने जो मुझसे उधार पर पैसे लिए थे वही वापस करने आए हो ना यहाँ पर। उल्लू सेठ, आप तो जानते हैं ना कि मैं कितना ज्यादा गरीब हूँ, सारे पैसे बस मेरे किराए में ही निकल जाते हैं। कालू कौवे, मुझे कुछ नहीं पता, चोरी करो कुछ भी करो, मुझे मेरे पैसे वापस करो। उल्लू सेठ, मुझे मीनू चिड़िया का किराए वाला घर बहुत पसंद है और मैं चाहता हूँ कि मैं हमेशा के लिए उसी घर में ही रहूँ। आखिर मीनू चिड़िया को क्या जरूरत है दो दो घरों की, आप बस मीनू चिड़िया के सामने मेरा साथ दे दो। कालू कौवे, ये तो बहुत गलत काम है। मिट्ठू महाराज को अगर पता चल गया तो मुझे बहुत बड़ी सजा देंगे वो। अगर आपको अपने पैसे वापस चाहिए तो इतना तो करना ही पड़ेगा आपको, वरना मैं आपके पैसे आपको कभी नहीं लौटा पाऊंगा।
कालू कौवे की बात सुनकर उल्लू सेठ सोचने लगते हैं।
ये कालू कौवा तो ठीक कह रहा है, मुझे इसकी मदद करनी ही पड़ेगी, वरना ये मेरे पैसे कभी भी मुझे वापस नहीं करेगा। ठीक है कालू कौवे, अब से कुछ देर बाद वे घर तुम्हारा होगा, परंतु अब मुझे इस काम के डबल पैसे चाहिए, वरना इस काम की मुझसे कोई उम्मीद मत रखना। अच्छा अच्छा ठीक है उल्लू सेठ, आप बस मेरे साथ चलो।
फिर कालू कौवा और उल्लू सेठ मीनू चिड़िया के किराए वाले घर पर चले जाते हैं।
क्या हुआ कालू कौवे, अचानक तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है, क्या बात है? रुक जाओ मीनू चिड़िया, तुम्हें तो अभी ये उल्लू सेठ ही सबक सिखाएंगे। मैंने सुना है मीनू चिड़िया, तुमने कालू कौवे से किराए के बहाने काफी ज्यादा पैसे ले लिए हैं और इसीलिए जब तक तुम इसे इसके सारे पैसे वापस नहीं लौटा देती, जब तक ये घर कालू कौवे का है। हाय रे उल्लू सेठ, ये कालू कौवा झूठ कह रहा है। मैंने तो एक बार भी कालू कौवे से अपने घर का किराया नहीं लिया। बस बस मीनू चिड़िया, मैं सब जानता हूँ कि तुम बहुत ज्यादा ही शातिर हो। बस आज से ये घर कालू कौवे का है, तुम आज के बाद कभी भी नजर उठाकर इस घर की तरफ देखोगी भी नहीं। चलो यहाँ से चली जाओ।
फिर उल्लू सेठ ये कहकर वहां से चले जाते हैं।
कालू कौवे, तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है, परंतु मैं हार नहीं मानूंगी।
इतना कहकर मीनू चिड़िया भी वहां से चली जाती है।
कालू जी, ये क्या हो रहा है? आपने मीनू चिड़िया का घर उससे क्यों छीन लिया? मीनू चिड़िया ने तो इस बार हमसे अपना किराया भी नहीं लिया था। अरे रानी, इस काम में तो थोड़ा बहुत गलत करना ही पड़ता है। मैं जानती हूँ कालू जी, आप कभी नहीं सुधरेंगे।
फिर रानी कौवी फौरन वहां से मीनू चिड़िया के पास चली जाती है।
मुझे माफ कर दो मीनू चिड़िया, परंतु कालू जी ऐसा करेंगे इस बारे में तो मुझे कुछ नहीं पता था। तुम परेशान मत हो मीनू चिड़िया, मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने आई हूँ। रानी कौवी, अब कुछ भी नहीं हो सकता, उल्लू सेठ कभी भी मुझे मेरा घर वापस नहीं लेने देंगे। बस मीनू चिड़िया, तुम मेरे साथ चलो।
फिर रानी कौवी मीनू चिड़िया को लेकर अपने भाई के पास दूसरे जंगल चली जाती है। रानी कौवी अपने भाई के पास आकर उसे कालू कौवे की सारी बात बताने लगती है।
क्या कालू कौवे ने दोबारा से वही काम करने शुरू कर दिए? अब तो मैं कालू कौवे को नहीं छोड़ूंगा।
फिर वे सारे गुस्से में कालू कौवे के पास चले जाते हैं।
कालू कौवे, तुम कभी नहीं सुधरोगे। मैंने अपनी बहन की तुमसे शादी करवा के बहुत बड़ी गलती कर दी है।
अरे अरे भैया, आप यहाँ पर अचानक कहाँ से आ गए? अगर बता के आ जाते तो मैं थोड़ा खाने पीने का इंतजाम कर लेता। कालू कौवी, मैं और रानी कौवी लेकर आई हैं यहाँ पर कवि भाई को।
कालू कौवे, फौरन मीनू चिड़िया का घर छोड़ दो, वरना मैं तुम्हें बहुत मारूंगा, तुम्हारी हड्डी पसली तोड़ दूंगा। अरे तुम कौन हो कौवे? चलो जाओ यहाँ से, हमें तंग मत करो।
उल्लू सेठ की बात सुनकर रानी कौवी के भाई को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है।
अरे अरे भैया, मुझे मत मारना, मुझे मत मारना, मैं खाली कर देता हूँ ये घर। ये घर मीनू चिड़िया का ही है, बस मैं तो मीनू चिड़िया को जाल में फंसा रहा था।
ये बात सुनकर रानी कौवी का भाई कालू कौवे को बहुत ज़्यादा मारने लगता है। और फिर इस तरह रानी कौवी के भाई की वजह से मीनू चिड़िया को अपना घर वापस मिल जाता है। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना ना भूलें।